वो कह रहे थे कि मैं स्वामी जैसा नोएला, ये भाजपा जैसे सांप और आरएसएस जैसे सांप को ख़त्म करके मानूंगा। उनको बता दे कि वो जो सांप देवता होते हैं वो शिव जी के गले में विराजमान होते हैं, तो उनको बता दे ये वो कैसे ख़त्म हुए, अब कहाँ बचेंगे। उनसे कह दीजिए ऐसे बिल में घुसे कि कहीं बचे ना, वरना जेल जैसी कोठरियाँ उनका इंतजार कर रही है, वही अब उनका बिल है।
उत्तर प्रदेश की जनता ने उन्हीं को उठा के और दोनों टांगे उनकी उठा के और जमीन पे पटकने का काम किया है और swami prasad maurya से कहा है कि fazilnagar नहीं, तुम उत्तर प्रदेश भी छोड़ दो।
जनता ने उनको पटकनी दे दी है कि जो उन्होंने दल बदल लिया था, जो BJP का नहीं हुआ, जो अपने दल का नहीं हुआ, वो दूसरों के दलों में जाके क्या उनका होगा।
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ, उन्हें बात करने की बिल्कुल तमीज़ नहीं, ना उनके ना राष्ट्रीय अध्यक्ष जो उनके Akhilesh Yadav है जिसके बस बल पे गए थे। तो सबसे पहले इनको अपना लैंग्वेज बदलना चाहिए।
योगी जी उनको पतला करके छोड़ेंगे और उनके बाप उनके बाप का भी नाम बदलू है, तो जब खानदानी बदलू है तो वो भी बदलू हैं।
यही mamata banerjee जब पश्चिम बंगाल में जीतती हैं तो उन्हें ये साजिश नज़र नहीं आती है, और जब उत्तर प्रदेश में जनता ने इनको खदेड़ दिया तो इनको नज़र आ रहा है कि खेला हो गया।
ये जब उन्होंने फुटबॉल फेंकी थी समाजवादी कार्यकर्ताओं के पास कि खेला होबे, तो जनता ने बता दिया कि खेला होबे किसका होगा। जनता योगी जी पर विश्वास करती है। bhartiya janta party की हैसियत है कि बंगाल में चुनाव लड़ने तिहत्तर चौहत्तर सीट जीत लेती है। mamata banerjee की हैसियत नहीं हुई कि उत्तर प्रदेश में एक सीट पर चुनाव लड़ने।
ये ये जो EVM वाली बात है, इस पर हमारी सरकार ने ये भी कहा था कि हम आपको समय दे रहे हैं दो दिन का, आप हमें EVM हैक करके दिखाइए। तो क्यों नहीं इन लोगों ने हैक करवा लिया, लगा लेते पूरी टेक्नोलॉजी।
ये EVM का तो इनका मतलब क्या कहते हैं, जैसे एक किस्सा ही बन गया, वो EVM पे उनका रोना हमेशा जीवन भर चलता रहे।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। इस वक्त मैं Lucknow में हूं। देखिए यहां पर हम लोग आए हैं, काफ़ी सारे लोग थे जो यहां पर अक्सर घूमने आया करते हैं। तो अभी अभी चुनाव देखिए खत्म हुआ है, BJP को भारी बहुमत से जीत हासिल हुई है। वहीं विपक्ष की तरफ से जो है लगातार BJP की तरफ आरोप मंडे जा रहे हैं। अब mamata banerjee का भी बयान आ रहा है 2024 के चुनावों को लेकर, जहां वो बोल रही हैं कि कोई भी भविष्यवाणी नहीं कर सकता, चाहे मोदी जी भविष्यवाणी करें या कोई भी भविष्यवाणी करे, लेकिन साल 2024 में जो चुनाव होंगे वो जनता अपने मत से, अपने हित से करेगी। BJP ने जो EVM में गड़बड़ी की है उसकी जांच होनी चाहिए। तो mamata banerjee भी EVM में गड़बड़ी बता रही है और जांच की मांग कर रही है। Akhilesh यादव भी लगातार यही बोलते आ रहे थे। तो देखिए कुछ लोग मेरे साथ जुड़े हैं, इन लोगों से हम लोग जान लेते हैं यूपी में क्या लगता है। अभी BJP की बहुमत से जीत हुई है, लेकिन जो विपक्ष की तरफ से आरोप है वो मंडे जा रहे हैं EVM पर। सबसे पहले अपना नाम आप बता दीजिए।
मेरा नाम मानवेंद्र प्रताप सिंह है।
अच्छा, जिस तरीके से mamata banerjee बोल रही है Akhilesh Yadav को जानबूझकर हराया गया है, साजिश है, EVM की जांच होनी चाहिए।
यही mamata banerjee जब पश्चिम बंगाल में जीतती हैं तो उन्हें ये साजिश नज़र नहीं आती है, और जब उत्तर प्रदेश में जनता ने इनको खदेड़ दिया तो इनको नज़र आ रहा है कि खेला हो गया। ये बहुत बड़ी विडंबना है, बहुत बड़ा लोकतंत्र पे ये लोग प्रहार कर रहे हैं इस तरह से। ये, ये मोदी योगी जी पे प्रहार नहीं कर रहे हैं, ये लोकतंत्र पे प्रहार कर रहे हैं इस तरह के लोग। ये इनकी नीचता है और 2024 में भी जनता इनको सबक सिखा के भेजेगी। अब की हम लोग साढ़े तीन सौ पार भारतीय जनता पार्टी लोकसभा में भी जाएगी, ये आप देख लीजिएगा निश्चित।
अच्छा, 2024 की mamata banerjee भी कह रही है कि मोदी जी भविष्यवाणी नहीं कर सकते, जनता डिसाइड करेगी, अगर कुछ राज्यों में जीत गए EVM की गड़बड़ी करके जीते हैं।
जनता ने तो भविष्यवाणी कर दी, पांच राज्यों में, चार राज्यों में पूर्ण बहुमत के साथ सरकार दे के जनता ने तो अपनी भविष्यवाणी कर ही दी है। ये जनता की तो भविष्यवाणी है। 2024 में भी यही हाल होगा, देखिएगा आप। मैं कह रहा हूँ, आप आज ये रिकॉर्ड हो रहा है, मैं कह रहा हूँ साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ सीटें भारतीय जनता पार्टी लोकसभा में लेके आएगी, ये निश्चित तौर पे मान लीजिए।
Akhilesh पर क्या कहिएगा? Akhilesh कह रहे हैं कि जनता का शुक्रिया, ढाई गुना हमारी सीटें बढ़ा दी है। पहले EVM पे इल्जाम मंड रहे थे, अभी ढाई गुना सीटें बढ़ गई, उसका इल्जाम किसी पर मंडेंगे?
मन बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब, अब कुछ नहीं है तो इसी से संतोष कर लें बेचारे की ढाई गुना सीटें बढ़ गई हैं। जिस तरह से अगर Mayawati थोड़ा भी अगर मजबूती से लड़ी होती तो ये फिर से पचास के अंदर सिमटे नजर आते।
अच्छा अच्छा,
ये इसलिए Mayawati का कमज़ोर होना थोड़ा इनको फ़ायदा कर गया, बाकी ये जीरो थे, जीरो हैं, जीरो रहेंगे।
अपने विधायकों से कह रहे थे महिलाओं के लिए काम करेंगे, किसानों के लिए काम करेंगे, पेंशन पर काम करेंगे।
महिलाओं के लिए ये काम करेंगे, जिनके राज्य में जब इनकी सरकार थी, माताएं बहनें हमारी घरों से निकलने के बाद के लिए डरती थी, घरों से निकलने के लिए छः बजे के बाद घरों से नहीं निकल पाते थे लोग कि बहन बेटियां हमारी सुरक्षित वापस लौटेंगी कि नहीं लौटेंगी। ये माताओं बहनों की सुरक्षा के लिए बात करते हैं, इनको शर्म आनी चाहिए।
जी ठीक है, आपका क्या नाम है?
जी अतुल सिंह।
अतुल, आप क्या कहेंगे जिस तरीके से mamata banerjee जो है उत्तर प्रदेश में आके काफी उन्होंने चुनाव प्रचार किया Akhilesh Yadav के लिए, अब बोल रही है Akhilesh को जानबूझकर हराया गया है, EVM की जो जांच एजेंसियां हैं वो जांच करें, लोकतंत्र पे हमला है।
जी, उन्होंने काशी में भी बहुत बड़ी सभा करी थी, मगर काशी का आज परिणाम आ चुका है और काशी बम बम बोल रहा है। और EVM की वो जो बात कर रही है वो जब क्या कहते हैं पंजाब में जीतती है और जब उनके राज्य में जीतती है तब उनका कोई परिणाम नहीं आता, वो एक भी इल्ज़ाम नहीं लगाती है।
जी
ऐसा क्यों? उत्तर प्रदेश की जनता ठान चुकी है और सब मोदी जी और योगी जी को मानते हैं, प्यार करते हैं। और योगी जी ने जो कहा, मोदी जी ने जो कहा है कि ये, ये जो नतीजे आए हैं इसने ही तय कर दिया कि दो, 2024 में किसकी सरकार बन रही है, इसमें किसी को कोई शंका नहीं है।
हाँ, mamata banerjee तो 2024 की भी भविष्यवाणी बता रही है कि जनता सरे से नकारेगी इस बार, कुछ राज्यों में जीत गए तो क्या हुआ, जांच एजेंसियां लगा ली थी अपनी तरफ BJP ने और EVM में गड़बड़ी कर दी, 2024 में तो शायद वही
देखिए, ये EVM का तो इनका मतलब क्या कहते हैं, जैसे एक किस्सा ही बन गया, वो EVM पे उनका रोना हमेशा जीवन भर चलता रही है। पता नहीं Akhilesh जी से क्या उनकी घनिष्ठता है, वो भी उनकी बातों में आके कहती रहती हैं कि EVM का ये, EVM का वो, और उनके राज्य में जीत रही है ये, उनसे कह दीजिए ये ना हो जाए कहीं अपना राज्य खो दे 2024 में, जो मोदी जी को कह रही हैं।
हम्म। अच्छा, EVM में गड़बड़ी ये लोग बता रहे तो केशव प्रसाद मौर्य क्यों हार गए?
अगर EVM में गड़बड़ी होती तो उन्हें भी जिता सकती थी ना BJP, अगर EVM में गड़बड़ी करते।
अब देखिए, नहीं EVM में गड़बड़ी नहीं है, यही तो जनता, देखिए जनता जिसको चुने वो उसकी इच्छा है, जनता देखिए फ्रीडम है, वो जिसको चुनती है उसका हित है।
हम्म हम्म
और मौर्य जी हारे उसमें कोई दो राय नहीं है, और हारे हैं कोई बात नहीं, मगर तब भी जनता की उतना ही सेवा करेंगे जितना पहले वो करते थे।
हम्म। अच्छा, और mamata banerjee इस बार Congress के साथ गठबंधन की भी बोल रही थी, लेकिन फिर कह रही है कि Congress किसी काम की नहीं है।
कह दीजिए कर ले, पहले तो दो विधायक आए हैं उनको किसी तरह के म्यूजियम में छिपा के रख ले, कहीं वो दो भी ना खो जाए तब।
हाँ। अच्छा, Congress के वो दो विधायकों के लिए म्यूजियम बनाया गया।
हाँ हाँ, क्या Rahul Gandhi से सिर्फ गठबंधन करेगी एक, एक अकेले व्यक्ति से?
हाँ।
मैं नहीं मानता कि एक अकेले व्यक्ति को वो लेके आगे चलेंगी।
अच्छा, ठीक है। आपका क्या नाम है सर?
अमित त्रिपाठी।
अच्छा अमित जी, क्या कहेंगे आप mamata banerjee के पहले बयान पर? आप बता दीजिए, 2024 की भविष्यवाणी कर रही हैं।
देखिए, उनकी भविष्यवाणी तो उसी समय सामने आ गई थी जिस समय वो खुद चुनाव हार गई थी। मुख्यमंत्री चेहरे पर थी और जनता ने उनको नकार दिया था। वो एक तो जनादेश जरूर था वहाँ पर कि bhartiya janta party वहाँ नहीं चुनाव हारी थी। वहाँ चुनाव के लिए Congress का जो वोट बैंक था वो पूरा पूरा योगी जी को, मोदी जी को हराने के लिए भाजपा ना आ पाए, एक समुदाय के लोग पूरी ताकत लगा दिए थे वहाँ पर। वो वोट जो शिफ्ट हुआ था उसकी वजह से वहाँ सरकार बन गई थी टीएमसी की। उसमें mamata banerjee का योगदान नहीं था, योगदान होता तो वो चुनाव ना हारती, पहली बात है। और वो देखिए, वो जो पैटर्न वहाँ अपनाई थी वही यहाँ पर आके जब उन्होंने फुटबॉल फेंकी थी समाजवादी कार्यकर्ताओं के पास कि खेला होबे, तो जनता ने बता दिया कि खेला होबे किसका होगा। जनता योगी जी पर विश्वास करती है, योगी जी के सुशासन पर विश्वास करती है। महिलाओं के लिए जो काम किए गए हैं सुरक्षा को लेकर, जिस तरीके से पेंशन पे काम किया गया है, वो उसकी जीत है। आज किस विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है और कुछ राज्य नहीं, पांच राज्यों में चुनाव थे, पांच में से चार जीतने का काम मोदी जी की और योगी जी की सरकार ने किया है और ये बहुत बड़ी जीत है। इससे कार्यकर्ताओं में और जनता का विश्वास दिखाता है कि आज योगी और मोदी के ऊपर जनता कितना विश्वास करती है। इतना पूर्ण प्रचंड बहुमत के साथ अगर bhartiya janta party आ गई है तो ये जनता का ही विश्वास है, ये EVM नहीं है। EVM पंजाब में जीतते हैं बानवे सीट के साथ आम आदमी पार्टी, वहां पर सवाल नहीं उठता है। वहां पर भी कहना चाहिए EVM खराब था। खुद mamata banerjee टीएमसी वहां जीत जाती है बंगाल में, वहां पर भी सवाल नहीं उठता है। देखिए, जनता इन सब चीज़ों से ऊब चुकी है। जनता जानती है कि हमारी सुरक्षा, हमारा विकास bhartiya janta party की सरकार कर सकती है और उसी को जनादेश देने का काम जनता ने किया है। देखिए, किसी को कोई संशय नहीं होना चाहिए, ये विपक्ष है, इनके पास कोई मुद्दे नहीं है, ये हताशा में है। यही Akhilesh Yadav तीन सौ जब आप वो डिबेट करते थे तो उसमें चार सौ कहते थे, फिर तीन सौ पे आ गए, तीन सौ के बाद अब इसी में खुश हैं कि अब तो हम दो गुना तीन गुना सीटें ज़्यादा लेकर आए हैं।
पहले 400 बोल रहे।
अब मैं इनसे कहना चाहता हूं, अगली बार फिर हम दो हज़ार सत्ताईस में आमना सामना करेंगे आपसे, और जो विशेष काम हमारे रह गए हैं या योगी जी को करने हैं, उसके बाद आप देखिएगा योगी जी और मोदी जी की डबल इंजन की सरकार, इनको अगली बार पच्चीस आ जाएं तो आप कह दीजिएगा। देखिए, उत्तर प्रदेश की जनता हो, देश की जनता हो, आज उसका विश्वास मोदी जी में है और प्रदेश की जनता का योगी जी में, क्योंकि जिस तरीके से काम हो रहा है, आप इस समय खड़े हुए हैं यहाँ पर, आपने भी कई जगह पर गए होंगे, Lucknow और आ, हर जगह में गए हैं, तो वहाँ पर आपने जनता का विश्वास देखा होगा। ये हम लोगों को कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि मोदी जी पर आंख बंद करके, क्योंकि उन्होंने गरीब कल्याण योजनाएं जो चलाई हैं वो जमीन पर काम करने का काम।
नहीं, लोग तो आप कह रहे हैं मोदी जी पर आंख बंद करके भरोसा कर रहे हैं, mamata banerjee अलग ही बोल रही हैं। 2024 की भविष्यवाणी करके कह रही हैं अगर चार राज्य जीत गए तो क्या हुआ, इस बार हम विपक्ष सब एक, एक साथ होकर गठबंधन।
देखिए, bhartiya janta party की हैसियत है कि बंगाल में चुनाव लड़ने तिहत्तर चौहत्तर सीट जीत लेती है। mamata banerjee की हैसियत नहीं हुई कि उत्तर प्रदेश में एक सीट पर चुनाव लड़ने, वो किस, उनकी क्या हैसियत है उनको बताने की जरूरत नहीं है। उनकी क्या पार्टी की स्थिति है वो भी किसी से छुपी नहीं है, वो बंगाल तक सीमित है। बंगाल में जरूर सरकार बनी है, लेकिन उत्तर प्रदेश हो, बाकी मैं उनको चुनौती देना चाहता हूँ, अपना बंगाल छोड़ के किसी भी प्रदेश में एक सीट जिता कर दिखा दें, मैं जो कहेंगे वो हार जाऊंगा। इस तरीके की बयानबाजी वो टीवी और ट्विटर पर, जैसे कोरोना के काल में आपने देखा कि किस तरीके से ट्विटर के राजनीति Akhilesh कर रहे थे, कोरोना काल में जब गरीब की सेवा करनी थी तो वहां बैठे ट्विटर ट्विटर खेल रहे थे और योगी जी की जमीन पर उतर कर जनसेवा कर रहे थे। उसी का परिणाम है कि इतनी बड़ी प्रचंड बहुमत की सरकार उत्तर प्रदेश में आई है। कोई संशय नहीं होना चाहिए, दो हज़ार चौबीस में भी मोदी जी की सरकार आनी सुनिश्चित है, क्योंकि मोदी जी पर लोगों का भरोसा। आप देखिए गुजरात में किस तरीके से आज रोड शो चला था और किस तरीके से वहां जनता उमड़ के आ गई है। ये प्रेम है मोदी जी के लिए और उत्तर प्रदेश में योगी जी के लिए प्रेम है।
हाँ, 2024 की सभी तैयारियां कर रहे हैं, mamata banerjee कह रही है कि गठबंधन करेंगे सभी से, लेकिन Congress पे भरोसा नहीं है।
आप मुझे बताइए 2024 में, माफ कीजिएगा 2019 में जब लोकसभा था, bhartiya janta party वहां 19 सीटें जीतने का काम करी थी और mamata banerjee की क्या हैसियत है कि उत्तर प्रदेश में एक सीट जीत के दिखा दें? जमानत जब्त हो जाएगी, जमानत। ये लोग सिर्फ और सिर्फ जनता को गुमराह करना चाहते हैं, अपनी कमियों को, अपनी नाकामी को छुपाने के लिए EVM पर ठीकरा फोड़ना चाहते हैं। इनके पास कोई मुद्दा नहीं है। जनता भी जानती थी EVM कैसे हैक होता है या कैसे वो होता है, वो केवल ये नहीं जान पाते। इनको लगता है मशीन हैक करती है, लेकिन जो जनादेश को हैक करने का काम उत्तर प्रदेश की जनता ने किया था, उत्तर प्रदेश की जनता ने आशीर्वाद दिया, उत्तराखंड की जनता ने आशीर्वाद दिया, मणिपुर की जनता ने आशीर्वाद दिया और पंजाब की जनता ने आशीर्वाद दिया आम आदमी पार्टी को, तो वो वहां सरकार बना गए। तो
Congress पर क्यों भरोसा नहीं है mamata banerjee को, क्यों कह रही है Congress किसी काम की नहीं है?
देखिए, mamata banerjee पे खुद ही लोगों को भरोसा नहीं। मैंने आपसे कहा ना, वो चुनाव हार गई थी, उनको तो नैतिकता के आधार पर मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहिए था, लेकिन वही एक वाद वाली पार्टी है, वहां पर कोई और चेहरा उभर नहीं सकता, इसलिए mamata banerjee को दोबारा चुनाव लड़ना पड़ा। देखिए, संशय नहीं होना चाहिए, ये सब केवल गुमराह करने के लिए यहाँ पर खड़े हुए हैं। ये केवल देश में किस तरीके से अराजकता फैलाने का प्रयास Akhilesh Yadav ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया सात तारीख को, दंगे फसाद कराना चाहते थे, लेकिन उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार है। योगी जी की सरकार ने देखिए जिस तरीके से शांतिपूर्ण चुनाव खत्म हुआ बिना हिंसा के, और जिस तरीके से परिणाम आने के समय एक इंटेलिजेंस की रिपोर्ट थी कि ऐसा कुछ हो सकता है, लेकिन उस पर भी पुलिस को भी हम धन्यवाद करना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश की पुलिस ने भी इतनी सतर्क वो दिखाया कि कहीं पर कोई भी हिंसा, छिटपुट हिंसा भी नहीं हुई। और ये हमारे लिए और हमारे प्रदेश के लिए काफ़ी अच्छा है कि ऐसी सरकार हमारे पास जहाँ पर भयमुक्त उत्तर प्रदेश है।
ठीक है, आपका क्या नाम है?
जी, कुणाल शुक्ला।
अच्छा कुणाल, mamata banerjee जिस तरीके से 2024 के चुनावों की बात कर रही हैं, पहले से ही बोल रही हैं कि कोई सीटें BJP की तरफ नहीं जाएंगी, इस बार तो EVM में गड़बड़ी करके और एजेंसियों की गलत इस्तेमाल करके जीत गए।
जी, ये ये जो EVM वाली बात है, इस पर हमारी सरकार ने ये भी कहा था कि हम आपको समय दे रहे हैं दो दिन का, आप हमें EVM हैक करके दिखाइए। तो क्यों नहीं इन लोगों ने हैक करवा लिया? लगा लेते पूरी टेक्नोलॉजी। घूमने के लिए जा सकते हैं बैंकॉक, तो टेक्नोलॉजी नहीं है इनके पास, हैक करवा के दिखा दें। ये सिर्फ फालतू बयानबाजी है। जो कहते हैं ना अंगूर नहीं मिलते हैं तो खट्टे लगते हैं, बस वही बात है। इनको अंगूर मिले नहीं तो इनको खट्टे लग रहे हैं। अब जब इनको बहुत भरोसा था कि हम अपनी गुंडाई के दम पे, हम बूथ कैप्चरिंग के दम पे तीन सौ सीटें जीत जाएंगे, लेकिन बाबा का सुशासन इतना बढ़िया है, उनका इतना शासन इतना बढ़िया है कि गुंडाई कर नहीं पाए, ये बूथ कैप्चर कर नहीं पाए, तो इनकी सीटें आई नहीं। तो अब किसी ना किसी पर तो वो अपना वो मढ़ेंगे ही, गुस्सा निकालेंगे ही। तो अब हर बात पे EVM का हम लोगों ने पहले ही कह दिया था, दस दस दिन पहले से सोशल मीडिया पे चल गया था कि अभी EVM का रोना चालू हो जाएगा इनका। तो ये EVM का तो एक फर्जी बवाल ये लोग करते हैं, बस बस एक किसी तरीके से बस पार्टी की छवि धूमिल करना चाहते हैं और कुछ नहीं।
अच्छा ठीक है, पार्टी का नाम खराब करने के लिए। Akhilesh Yadav जो बोल रहे हैं कि मैं संतुष्ट हूँ, मुझे ढाई गुना मेरी सीटें बढ़ा दी हैं, विधायक मेरे ज्यादा हो गए हैं, अब विधायकों से कहेंगे कि काम करिएगा सिर्फ।
अरे ये संतुष्ट क्या हो गए, ये तो तीन सौ प्लस बोल रहे थे। अब कहते हैं ना वही हमने कहा अंगूर नहीं मिले तो खट्टे हैं, बस वही है इनका। अब कुछ तो बोलेंगे ही। अभी
क्या काम करवाएंगे अपने विधायकों से? बोल रहे हैं कि किसानों के लिए काम कीजिएगा, महिला सुरक्षा पर ध्यान दीजिएगा।
ये वही सरकार है जो कहती थी लड़के हैं गलती हो जाती है, महिला सुरक्षा क्या देंगे। और रही किसानों की बात, तो सबसे ज़्यादा भूमाफिया इन्हीं के उसमें थे, सबसे ज़्यादा किसानों की ज़मीन का हनन भी इन्हीं लोगों ने किया। आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं इनसे कि ये काम करेंगे? ये तो सिर्फ बयानबाजी दे रहे हैं।
आप, आप इस पर उत्तर देना चाह रहे हैं?
आ, बड़ा संतुष्ट है, कह रहे संतुष्ट हैं, इतनी का, कम सीटें आई हैं तब संतुष्ट है, कहीं जीत जाते तो आप यकीन ना मानिए ये प्रदेश आज आग की आ, आग में झुलस रहा होता। ये ऐसे लोग हैं। और आप एक लाइन से एक लाइन से उनकी विधायकों की जहाँ से वो जीते हैं उनकी चिट, पूरी चिट उठा के देख लीजिए, किसी के ऊपर गैंगस्टर लगा है, किसी के ऊपर मर्डर के लगे हैं, किसी के ऊपर रेप के लगे हैं, हर एक एक विधायक उनका मुकदमों से चढ़ा हुआ है। किसी भी थाने में देख लीजिए सबके नाम पे एक, एक वो क्या कहते हैं माऊ की सीट से लड़ रहे थे उनके बेटे अब्बास, वो कहते हैं छः महीने बस छः महीने कोई ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं होगी। बताइए कोई लैंग्वेज होती है?
हम्म, हम्म, हम्म।
आप उत्तर आ, क्या कहते हैं यहाँ के प्रदेश में रहते हैं और सब लोग शासन पे भरोसा करते हैं, आप शासन को कह रहे हैं छः महीने चाहिए, उनको कहीं जाने नहीं देंगे, पहले हिसाब किताब होगा। अब हिसाब किताब कर ले, देखे कैसे बाबा का बुलडोजर दौड़ता और साइकिल को रौंदते हुए और उनको सबको रौंदते हुए जाता है।
mamata banerjee आई थी Akhilesh Yadav को आ, समर्थन देने के लिए, अब कह रही है कि Akhilesh Yadav के साथ धोखा किया है इन लोगों ने।
धोखा करा है क्या धोखा करा है?
जानबूझ के हरा दिया, जांच एजेंसियां लगाई, EVM में गड़बड़ी की, तो उनका तो यही कहना है कि गलत तरीके से हराया।
जहाँ जहाँ से जीते हैं वहाँ से पहले चेक करा लीजिए। EVM, अगर EVM थोड़ी देर के लिए EVM मशीन काम करना बंद कर जाती है, अगर पता लगता है कि EVM machine as a technical काम नहीं कर रही है, तो बगल एक पर्चियाँ गिरा करती हैं, उस पर्चियों से काउंटिंग होती है, तो कहाँ से गलत होती है। जहाँ से ये जीते, आज इनकी संतोषजनक संतोषजनक सीटें आई हैं, तब इन्होंने नहीं बोला। जीतने के इन्होंने जितनी सीटें आई उसके बाद एक बार भी इन्होंने मुद्दा नहीं उठाया कि EVM में गड़बड़ी थी, ऐसा क्यों? कह रहे हैं ढाई गुना।
बिल्कुल ठीक है।
वो कह रहे थे कि मैं स्वामी जैसा नोएला, ये भाजपा जैसे सांप और आरएसएस जैसे सांप को ख़त्म करके मानूंगा। उनको बता दे कि वो जो सांप देवता होते हैं वो शिव जी के गले में विराजमान होते हैं, तो उनको बता दे ये वो कैसे ख़त्म हुए, अब कहाँ बचेंगे। उनसे कह दीजिए ऐसे बिल में घुसे कि कहीं बचे ना, वरना जेल जैसी कोठरियाँ उनका इंतजार कर रही है, वही अब उनका बिल है। अब वो कब बाहर आएंगे ये मालूम नहीं कुछ।
swami prasad maurya तो लगातार उनके बयान में सुन रही थी, कह रहे थे योगी मोदी को ऐसा नाच नचाऊंगा, पटखनी दे दूंगा कि जनता चुनेगी नहीं। अब
जनता ने बड़ा बुरा नाच नचाया है, आज कहीं दिख ही नहीं रहे, पता नहीं किस जगह नाच कर रहे हैं, वहाँ भीड़ उड़ है कि नहीं है।
अब पाँच साल वो खुद नाचेंगे और कहाँ नाचेंगे किसी पता नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि वो गुंडाई करने आए थे, गुंडाई चली नहीं, टीम लाने चाह रहे थे
हाँ,
जन
भाजपा में, वो ला नहीं पाए, तो वो बाहरी का रास्ता दिखा दिया भाजपा ने,
बाहर का रास्ता दिखा दिया।
हाँ
बस।
समाजवादी पार्टी में भी अब कुछ ऐसा लग नहीं रहा कि फायदा होगा उन्हें।
नहीं नहीं, अब समाजवादी पार्टी अब जो है लंदन की ओर चली जाएगी हम, क्योंकि वो समाप्त हो चुकी है यहाँ से भाई, दस मार्च को समाप्त हो गई है, तो अब वो समाप्ति की ओर अब लंदन की तरफ राजनीति करेंगे Akhilesh Yadav जी, बस बस।
लंदन की तरफ करेंगे। अच्छा, तो अभी Akhilesh के नाम पर लड़ रहे थे चुनाव, तो Akhilesh से कोई फायदा नहीं हुआ।
नहीं नहीं, Akhilesh नहीं, वो टोटी कहा करिए, टोटी के नाम पे लड़ रहे थे, अब टोटी बची नहीं।
देख ली, हाँ देख लीजिए कहीं Akhilesh जी के घर के बाहर बाहर बोर्ड ना लगा हो कि swami prasad maurya जी का बैन।
अच्छा, बैन हो गया, तो सपा वाले बैन ही कर देंगे।
हाँ एकदम बैन हो गए हैं, वो कहाँ गायब हो गए पता नहीं है, कौन से बिल में नाच रही है ये भी नहीं है। हाँ जनता ने तो नहीं पसंद करा, शायद वो अपने नाच का टिकट बांट दे तो कोई कुछ लोग देखने आ जाए।
अच्छा, हाँ, आप भी कुछ कहना चाह रहे हैं?
मैं बस इतना ही कहना चाह रहा हूँ, उन्होंने एक बयान दिया था कि मैं मोदी और योगी, योगी को यहाँ से उठाकर उत्तर प्रदेश और देश से बाहर कर दूंगा। उत्तर प्रदेश की जनता ने उन्हीं को उठा के और दोनों टांगे उनकी उठा के और जमीन पे पटकने का काम किया है। और swami prasad maurya से कहा है कि fazilnagar नहीं, तुम उत्तर प्रदेश भी छोड़ दो। और मैं फौज आपके माध्यम से एक बात और कहना चाहता हूं कि मुनव्वर राणा कहाँ है इस समय, हम पूरी उत्तर प्रदेश की जनता उनसे पूछना चाहती है, देखना चाहती है, उनको विदाई देना चाहती है कि वो उत्तर प्रदेश छोड़ेंगे कि अभी भी उत्तर प्रदेश में कहीं छुपे हुए हैं। अगर वो उत्तर प्रदेश अगर छोड़ना चाहते हैं छोड़ दें, और नहीं तो उत्तर प्रदेश की जनता उनका इंतजार करी। अगर वो बाहर निकल आए, कहीं भी छुपे हों, तो उत्तर प्रदेश उनको देखना चाहता है कि आखिर हैं कहाँ, क्योंकि बड़ी-बड़ी बातें तो बहुत किया, बहुतों ने कई-कई बातें कही थी, लेकिन आज उसका हिसाब उत्तर प्रदेश की जनता ने कर दिया है। मैं आपके माध्यम से मुनव्वर राणा अगर मेरी बात सुन रहे हो तो जहाँ पर भी हों वो कृपया कहीं पर भी छुपे हों वो बाहर आ जाएं।
और टिकट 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 का खर्चा अगर ना हो तो कृपया हम लोग से ले, हम लोग कंट्रीब्यूट करके देंगे। और जिस जिस क्लास में जिस क्लास में जाना चाहेंगे, A class, B class, C class, हर में हम लोग भेजने का काम करेंगे, नाश्ता
वो भी टिकट बाहर का।
और डकैत डकैत की भी हवा निकल चुकी है।
पानी सब।
डकैत टिकैत कहाँ है किसी को नहीं पता है। इन सबका सुपड़ा साहब जनता ने इनको उठा उठा के पटक दिया उत्तर प्रदेश में। अब ये कहीं नहीं दिखेंगे, इनका कोई भी विश्वास उत्तर प्रदेश की जनता नहीं करेगी। योगी जी उत्तर प्रदेश की शान है और योगी जी आ चुके हैं, पूरा उत्तर प्रदेश भगवामय हो गया। भारत माता की जय।
बाईस में तो योगी जी आ गए हैं, अब सत्ताईस में योगी जी ही आएंगे बस।
सत्ताईस में भी आएंगे। चलिए ठीक है, देखिए यहाँ पर तमाम लोगों से बातचीत की है। swami prasad maurya जो पटखनी देने की बात कर रहे थे, जो नाच नचाने की बात कर रहे थे योगी मोदी को, जनता ने उन्हें ही नचा दिया। अब अगले इनका ये कहना है कि अगले पाँच साल में अब हो सकता है कि Akhilesh Yadav swami prasad maurya को नाच नचाएं। सबसे पहले अपना नाम आप बता दीजिए।
हर्ष।
अच्छा, हाँ, जिस तरीके से swami prasad maurya बयान दे रहे थे चुनाव से पहले कि पटखनी देंगे इस बार BJP सरकार को, सरकार नहीं बनने देंगे, लेकिन अभी आवाज़ भी खाली करना पड़ रहा है सरकारी, क्या कहेंगे?
ये जनता ने उनको पटकनी दे दी है कि जो उन्होंने दल बदल लिया था, जो BJP का नहीं हुआ, जो अपने दल का नहीं हुआ, वो दूसरों के दलों में जाके क्या उनका होगा और वो जनता का क्या ही होगा।
हम्म हम्म
जब वो जो अपनी पार्टी जिसमें पाँच साल उन्होंने रबड़ी चाटी है, जब समय आया कि जो है अपने आप को जो है दिखाने का, तो फिर उन्होंने दल बदल लिया।
हम्म उन्होंने दल बदल लिया। अच्छा, आवास उनका खाली कराया जा रहा है, सरकारी आवास, क्या कहेंगे? क्योंकि उम्मीदें तो उनको थी कि जीत जाएंगे इस बार।
नहीं तो ये तो एक प्रोसीजर है सरकार का कि जब अब अगला नेता हार जाता है तो उनका सरकारी आवास खाली कराया जाता है, मगर ये जनता ने उनको एक साफ संदेश दिया है, जो आदमी अपने दल का नहीं हुआ वो जनता का क्या होगा।
हम्म हाँ हाँ हम्म तो लगता है कि BJP छोड़कर पछता रहे होंगे इस बार?
ज़रूर पछता रहे होंगे। जी।
पछता रहे होंगे। ठीक है, आपका क्या नाम है?
धर्मेंद्र सिंह।
अच्छा धर्मेंद्र, क्या कहेंगे? swami prasad maurya BJP को पटकनी देने की बात कर रहे थे, लेकिन खुद ही हार गए अपनी सीट से।
सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ, उन्हें बात करने की बिल्कुल तमीज़ नहीं है, ना उनके ना राष्ट्रीय अध्यक्ष जो उनके Akhilesh Yadav है जिसके बस बल पे गए थे। तो सबसे पहले इनको अपना लैंग्वेज बदलना चाहिए और इस पर सुधार लाना चाहिए। पूरी पार्टी को, एक एक कार्यकर्ताओं को ध्यान देना चाहिए नीचे से ऊपर तक, और इस पर अपना मंथन करना चाहिए, वरना किसी लायक के नहीं है।
हाँ
ये दूसरी पार्टी पे खाली EVM मशीन को लेकर एक्शन लेते हैं बस, और कोई इनके पास कोई रास्ता नहीं है।
हम्म swami prasad maurya जब तक BJP में थे बड़े तारीफों के पुल बांधा करते थे कि BJP जैसी सरकार नहीं, जब सपा में आए तो बोल रहे हैं कि सांप हैं, नेवले हैं, सपोले हैं, इस तरीके के वर्ड BJP के लिए।
अपने अपने विधानसभा में पहले सर्वे कराते हैं, सर्वे कराने जब उनका अस्तित्व खत्म दिखता है कि सर्वे में वो हार रहे होते हैं तो दूसरी पार्टी विलंब कर देते हैं।
अच्छा, अपनी सीट से जिस तरीके से हारे हैं swami prasad maurya, क्या कहेंगे?
जी,
पटकनी देने की बात कर रहे थे BJP को,
वो खुद उनका अस्तित्व वहाँ खत्म हो गया। अब तो इनका यही रास्ता है, कोई झोपड़ी पट्टी का किराए पे ले ले और वहाँ पर रह जाके। और सबसे पहले भाजपा को इनको जेल में डालने का काम करना चाहिए, इनकी फाइल खोलना चाहिए।
इनका फाइल खोलना चाहिए।
बिल्कुल।
ठीक है, आपका क्या नाम है?
अभिषेक पांडे।
अच्छा अभिषेक, क्या कहेंगे? swami prasad maurya का आवास आज सरकारी आवास खाली हो गया है, पटकनी देने की बात कर रहे थे BJP को कि 2022 में अस्तित्व खत्म कर देंगे, लेकिन खुद का ही अस्तित्व अपनी सीट से खत्म हो गया।
जनता ने उनको खुद पलट दिया है और वो जिस तरह से पार्टी छोड़ के गए थे, अब वो जेल के अंदर जाएंगे। योगी जी उनको पतल, पतला करके छोड़ेंगे और उनके बाप उनके बाप का भी नाम बदलू है, तो जब ख़ानदानी बदलू है तो वो भी बदलू हैं और ना जो अपना दल का नहीं हुआ वो किसी का नहीं हो, ना जनता का ना हो सकता है।
अच्छा, लगता है swami prasad maurya अब क्या दूसरी पार्टी में जाएंगे, क्योंकि सपा से भी उनको कोई फायदा होता नजर नहीं?
और वो अब डायरेक्ट जेल में जाएंगे।